हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे non finite verb का पार्ट सेकंड, और इस पर्टिकुलर वीडियो क्लास में हम participle को डिस्कस करेंगे और इसके कॉन्सेप्ट्स को समझेंगे। participle बहुत ही इंपॉर्टेंट है सभी बैंकिंग और सभी SSC एग्जाम्स के लिए, और इसके कॉन्सेप्ट्स को समझना जरूरी है क्योंकि रूल्स जो रहते हैं वो एग्जामिनेशन हॉल में याद नहीं रहते हैं, चाहे आप कितने भी रूल्स आप याद कर लें, लेकिन यदि आप कॉन्सेप्ट्स को समझते हैं तो उस पर आधारित कोई भी क्वेश्चन आप आराम से कर सकते हैं। तो यहाँ से हम देखते हैं participle. participle बेसिकली है क्या? participle वर्ब की एक फॉर्म है। participle हो चाहे जेरंड हो चाहे इन्फिनेटिव हो, ये वर्ब की फॉर्म है। और participle को हम participle इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये वर्ब का भी काम करता है और और एडजेक्टिव का भी काम करता है। ठीक है, इसीलिए इसको हम वर्बल एडजेक्टिव भी बोलते हैं। participle को हम वर्बल एडजेक्टिव भी बोलते हैं क्योंकि ये वर्ब का और एडजेक्टिव दोनों का ही काम करता है। तो इन सेंटेंसेस की मदद से हम समझ सकते हैं कि बेसिकली participle होता क्या है। The running tap made a lot of noise. Tap होता है नल, जिसमें से पानी आता है उसको हम बोलते हैं टैप, और ये होता है टेप जिसको हम चिपकाते हैं किसी चीज़ को जोड़ने के लिए। तो the running tap made a lot of noise. अब यदि आप रनिंग को देखें तो रन एक्चुअली एक वर्ब भी है, और यहाँ पर हम किस टेप की बात कर किस टैप की बात कर रहे हैं? हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि ऐसा टैप जो रनिंग है। तो टैप यहाँ पर नाउन है और नाउन को मॉडिफाई कौन सा वर्ड कर रहा है? रनिंग वर्ड कर रहा है। ठीक है, तो रनिंग जो है इस वर्ड की विशेषता भी बता रहा है टैप की, और अपने आप में ये वर्ब भी है, यानी इसमें दोनों ही क्वालिटी हैं, वर्ब की भी क्वालिटी है और एडजेक्टिव की भी क्वालिटी है। तो इसीलिए रनिंग जो है इसको हम बोलेंगे participle. अब चूंकि इसमें I N G form लगा हुआ है इसलिए इसको हम बोलेंगे प्रेजेंट participle. जिसमें I N G form लगा रहता है उसको हम बोलते हैं प्रेजेंट participle. अब यहां पर ये सेंटेंस देखिए, they pitied the deprived husband, मतलब उनको डिप्राइव्ड हस्बैंड था। डिप्राइव्ड का मतलब जिसका सब कुछ खो गया है, जिसका सब कुछ जा चुका है, उसको हम बोलेंगे deprived. They pitied the deprived husband. ठीक है, उन्होंने आ, मतलब उनको दया आई डिप्राइव्ड हस्बैंड पर। वो हस्बैंड जो था, अब देखिए डिप्राइव्ड जो है ये एक वर्ब भी है। ठीक है, अगर वर्ब है इसीलिए इसमें हम ईडी लगा रहे हैं क्योंकि वर्ब में ही हम ईडी लगाते हैं। तो वर्ब भी है और ये हस्बैंड की विशेषता भी बताता है। It qualify husband and at the same time this is also a verb. तो वर्ब और एडजेक्टिव दोनों की ही इसमें क्वालिटी है, तो इसलिए डिप्राइव्ड जो हुआ ये एडजेक्टिव हुआ, यानी पास्ट participle हुआ। ईडी और ईएन वाली जो फॉर्म होती हैं वो पास्ट participle होती हैं, और आईएनजी वाली जो फॉर्म होती हैं वो प्रेजेंट participle होती हैं। ठीक है, तो इसमें यहाँ पर एक थोड़ा सा बेसिक और मैं बता देता हूँ आपको कि पास्ट participle जो होता है वो किसी व्यक्ति या वस्तु की स्टेट बताता है, उसकी दशा क्या है। जैसे हस्बैंड की यहाँ पर ये दशा बता रहा है डिप्राइव्ड, ठीक है। तो पास्ट participle दशा बताता है और प्रेजेंट participle आ, किसी काम, कोई काम चल रहा है ये चीज़ बताता है। The running tap, tap कैसा है, रनिंग है, चल रहा है, ठीक है। तो ये बेसिक डिफरेंस आपको समझना है। प्रेजेंट participle में काम चलता चलता रहता है और हस्बैंड में और इसमें आ, क्या बोलते हैं पास्ट participle में हम आ, किसी व्यक्ति या वस्तु की स्टेट को बताते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये बेसिक चीज़ें समझ के रखें। इसके बाद यहाँ पर देखिए ये कॉम्बिनेशन, ये एक्सप्लेनेशन दिया है और इसको आप पढ़ सकते हैं। Running and deprived are verbs, the tap runs, the husband has been deprived, at the same time they also modify noun tap and husband. ये मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। What kind of a tap, a running tap, what kind of a husband, a deprived one. So they are adjectives also. So it is a combination of both a verb and an adjective. In other words they are participle. तो मुझे उम्मीद है ये एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आया होगा कि participle होता क्या है। participle को हम वर्बल एडजेक्टिव भी बोलते हैं, यानी इसमें वर्ब की क्वालिटी भी होती है और एडजेक्टिव की क्वालिटी भी होती है। तो और उसी तरीके से जेरंड, इन्फिनेटिव और participle जो कि non finite verb के प्रकार हैं, इनको हम वर्बल्स भी बोलते हैं, ठीक है। तो अब हम चलते हैं आगे टाइप्स ऑफ the participle. ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि तीन तरह के participle होते हैं, प्रेजेंट participle, पास्ट participle और परफेक्ट participle. प्रेजेंट participle जिसमें I N G form लगा होगा, V one plus I N G. E D और ई एन फॉर्म्स जो होते हैं वो पास्ट पार्टिसिपल्स होते हैं और परफेक्ट participle होता है हैविंग प्लस we three. ये तीन तरह के participle यहाँ पर आ, होते हैं। जैसे यदि आप ये एग्जाम्पल देखें, I saw Mohan milking the cow, ठीक है। तो मोहन को क्वालिफाई जो कर रहा है वर्ड वो कौन सा है, मिल्किंग, ठीक है। और मिल्किंग जो है वो अपने आप में एक वर्ब भी है। मिल्किंग का अर्थ होता है, मिल्क का अर्थ होता है दूध निकालना। तो मैंने मोहन को देखा क्या करते हुए, एक गाय का दूध निकालते हुए। तो मिल्किंग जो है ये मोहन को मॉडिफाई भी कर रहा है और अपने आप में वर्ब भी है और इसमें I N G form भी लगा है, तो इसलिए इसको हम बोलेंगे मिल्किंग को प्रेजेंट participle. मिल्किंग जो है वो है आपका प्रेजेंट participle. बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं। पास्ट participle ई डी और ई एन फॉर्म्स होते हैं, ठीक है। पास्ट participle किस चीज को रिप्रेजेंट करता है? It represent a completed action और state of the thing spoken of. ये कंप्लीटेड एक्शन भी बताता है और स्टेट ऑफ the thing मतलब किसी किसी आ, व्यक्ति या वस्तु की दशा यानी स्टेट को भी ये बताता है पास्ट participle. और प्रेजेंट participle में काम चलता रहता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंटेंस है और इस तरह के सेंटेंसेस एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। Defeated by the host the visiting team suffered great humiliation.
ह्यूमिलिएशन का मतलब होता है कि उसके ऊपर उसको उसको परेशान किया गया, मेंटली उसको परेशान किया गया, उसको हम बोलते हैं humiliation. Defeated by the host, host के द्वारा डिफीट होने के बाद the visiting team suffered great humiliation. ठीक है, तो इसमें डिफीटेड जो है ये दशा भी बता रहा है होस्ट की, विजिटिंग टीम की। ठीक है, defeated by the host the visiting team suffered great humiliation. तो डिफीटेड जो वर्ड है हमने विजिटिंग टीम के लिए यूज़ किया है, मतलब विजिटिंग टीम की ये दशा भी बता रहा है। और यहाँ पर हम ये भी बोल सकते हैं कि ये काम कंप्लीट हो चुका है, मेनली ये दशा बता रहा है उसकी एक्चुअली। तो defeated by the host the visiting team suffered great humiliation. चूंकि विजिटिंग टी विजिटिंग जो टीम थी वो डिफीट हो गई थी, इसलिए उसको ग्रेट ह्यूमिलिएशन को सफ़र करना पड़ा। तो ये सेंटेंस जो है ये आपका सही है, ये करेक्ट सेंटेंस है, इसलिए यहाँ पर इसमें राइट का निशान लगा है। अब एग्जामिनेशन में कैसे आएगा? एग्जामिनेशन में इसके पहले बीइंग लगा देंगे, बीइंग डिफीटेड, जो कि गलत है। ठीक है, पास्ट participle के साथ हम प्रेजेंट participle का प्रयोग नहीं करते। बीइंग के अलग अलग यूजेस हैं और बीइंग को हम किस तरीके से यूज करते हैं ये अभी मैं आपको आगे बताऊंगा। तो डिफीटेड जो है यहाँ पर पास्ट participle है। परफेक्ट participle क्या होता है? Perfect participle having plus V three होता है। हैविंग प्लस we three का प्रयोग जब हम करते हैं, वर्ब की थर्ड फॉर्म और उसके साथ हैविंग, जैसे यहां पर आप देख सकते हैं हैविंग लिसन्ड। तो परफेक्ट participle जो होता है इसमें हम इसके थ्रू हम कंप्लीटेड एक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं। यहां पर देखिए आप, having listened to the story the sailors went to bed, मतलब स्टोरी को सुनने के बाद सेलर्स सोने चले गए। तो हैविंग लिसन जो है, हैविंग लिसन्ड जो है ये यहाँ पर परफेक्ट participle है। हैविंग लिसन्ड अपने आप में वर्ब भी है, ठीक है, लिसन अपने आप में वर्ब है, और हैविंग लिसन जो है ये किसको मॉडिफाई कर रहा है? ये मॉडिफाई कर रहा है सेलर को। Having listen to the story the sailors went to bed. अब एग्जाम में किस तरीके से आएगा ये? एग्जाम में यहाँ पर हैविंग के स्थान पर बीइंग कर देंगे इसमें, ठीक है, have listen कर देंगे, लेकिन ये जो फॉर्म होती है ये हैविंग प्लस we three ही होती है और इसके थ्रू हम एक एक्शन का कंप्लीशन दिखाते हैं पास्ट में। तो हैविंग लिसन्ड जो है ये है आपका परफेक्ट participle. अब हम आगे बढ़ते हैं और कुछ रूल्स देखते हैं। ये रूल देखिए, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल है, यहाँ पर लिखा है, आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंट, मतलब ये जो रूल है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रूल है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। इसमें हमको क्या समझना है, किसी भी चीज़ को हमें रटना नहीं है, हमें कॉन्सेप्ट को समझना है और कॉन्सेप्ट आप एक बार समझ जाते हैं तो रूल्स को रटने की आपको ज़रूरत नहीं है। Since the participle is a verb adjective, it must be attached to some noun or pronoun and it should be in agreement with a proper subject. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि participle चूंकि वर्ब एडजेक्टिव होता है, वर्ब भी होती है participle और एडजेक्टिव भी होती है।
यानी participle एक वर्बल एडजेक्टिव होता है और एडजेक्टिव किसको मॉडिफाई करता है? एडजेक्टिव मॉडिफाई करता है नाउन को। तो इसलिए participle का एक प्रॉपर सब्जेक्ट होना चाहिए। ठीक है, मैं एक बार फिर से आपको बोलता हूं कि participle एक एडजेक्टिव होता है। एडजेक्टिव कनेक्ट एडजेक्टिव किससे अटैच होता है? एडजेक्टिव नाउन या प्रोनाउन से अटैच होता है। तो इसलिए participle का एक प्रॉपर सब्जेक्ट, प्रॉपर नाउन या प्रोनाउन होना ही चाहिए। यदि नहीं है तो वो सेंटेंस आपका गलत है। तो इस तरीके से इस रूल को आपको समझना है, आपको किसी भी किसी भी रूल को रटना नहीं है, कॉन्सेप्ट को समझना है। अब यहां पर देखिए, put in to bat first a huge score was expected from India. ये सेंटेंस गलत है। ये सेंटेंस गलत क्यों है? देखिए यहां पर यदि आप देखें तो ये जो सब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट है, ये एक, एक सेंटेंस हम देखते हैं, ये ये सब्जेक्ट है और ये वर्ब है। ठीक है, ये सेंटेंस है और ये यहां पर वर्ब है। और अब देखिए इसका क्या मतलब निकलेगा, put in to bat first. अब यहां पर देखिए, यहां पर तो ये सब्जेक्ट आ गया है और यहां पर ये वर्ब आ गई है, यानी इस सब्जेक्ट के लिए यहां पर वर्ब है। आ ह्यूज स्कोर सब्जेक्ट है और वॉज क्या है, वर्ब है। लेकिन पुट इन क्या है? पुट एक वर्ब है, लेकिन पुट का सब्जेक्ट कहाँ है? ठीक है, हम ह्यूज स्कोर को कॉमन नहीं ले सकते यहां पर। हम सब्जेक्ट को कॉमन तब ले सकते हैं जब एक सब्जेक्ट दो काम कर रहा है और दोनों ही काम वो कर सकता है। ठीक है, a huge score was expected तो हम बोल सकते हैं, लेकिन ह्यूज स्कोर के साथ पुट वर्ड नहीं जा सकता। Put in to bat first मतलब आ, हमने उसको पहले बैटिंग देते हुए, पहले बैटिंग किसने की? पहले बैटिंग ह्यूज स्कोर ने की या इंडिया ने की? ठीक है, पहले बैटिंग इंडिया ने की, तो इसलिए इस सेंटेंस को हम इस तरीके से यदि लिखें तो ये सही हो जाएगा। Put in to bat first, India was expected to pile up a huge total. ठीक है, इंडिया को पहले बैटिंग देते हुए, चूंकि इंडिया को पहले बैटिंग दी गई इसलिए इंडिया से एक्सपेक्ट किया गया कि वो अच्छा टोटल बना लेगी, इंडिया की जो टीम है। अब यहां पर देखिए, इंडिया वॉज एक्सपेक्टेड मतलब इंडिया से उम्मीद की गई कि वो एक अच्छा टोटल बना लेगी, और इंडिया को पहले बैटिंग दी गई, यानी इंडिया के ऊपर ये दोनों ही वर्ब काम कर जाएंगी, एक्सपेक्टेड वर्ब भी काम कर जाएगी और पुट इन वर्ड भी पुट इन वर्ब भी काम कर जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर इंडिया जो है ये कॉमन सब्जेक्ट है इसके लिए, वॉज एक्सपेक्टेड के लिए और पुट इन के लिए, यानी इंडिया के ऊपर पुट इन और एक्सपेक्टेड दोनों ही वर्ब अप्लाई हो सकती हैं, इसलिए ये सेंटेंस जो है ये सही है। Put in to bat first, India was expected to pile up a huge score. मुझे उम्मीद है कि ये सेंटेंस आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा, और यदि नहीं आया है तो मुझे आप कांटेक्ट करें व्हाट्सएप के थ्रू या मेल के थ्रू, मैं इसको आपको और अच्छे तरीके से समझाऊंगा।
इसमें आपको participle को एक प्रॉपर सब्जेक्ट के साथ आपको कनेक्ट करना होता है। इस तरह के सेंटेंसेस मैं और भी आपको इस वीडियो क्लास में आप आगे समझाऊंगा। अब देखिए, being a rainy day I decided to take my umbrella. चूंकि ये रेनी डे था इसलिए मैंने अपने अम्ब्रेला को लेने का डिसाइड किया। अब देखिए, आई यहाँ पर सब्जेक्ट है और आई का जो आई का जो वर्ब है वो डिसाइडेड है, ठीक है। आई एक सब्जेक्ट है और डिसाइडेड इसका वर्ब है। लेकिन बीइंग जो है, बीइंग का सब्जेक्ट कहाँ है इसमें? बीइंग भी तो एक वर्ब है और बीइंग को आप आई के साथ नहीं लगा सकते। बीइंग को यदि आप आई के साथ लगाएंगे, मतलब आई को एक सब्जेक्ट, एक कॉमन सब्जेक्ट लेंगे जो डिसाइडेड के लिए भी यूजफुल है और बीइंग के लिए भी यूजफुल है। तो इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब होगा कि I am a rainy day, being a rainy day, मतलब चूंकि मैं रेनी डे हूं इसलिए मैंने अम्ब्रेला लिया। ये सेंटेंस पूरी तरीके से गलत है। यानी बीइंग को यदि आप आई के साथ मॉडिफाई करेंगे, आई के साथ कनेक्ट करेंगे, तो ये सेंटेंस गलत हो जाएगा। आई एक सब्जेक्ट है और सब्जेक्ट का वर्ब जो है वो डिसाइडेड है, लेकिन बीइंग जो है इसका सब्जेक्ट नहीं है, इसका सब्जेक्ट मिसिंग है और इसको आई के साथ आप नहीं जोड़ सकते, क्योंकि आई के साथ इसको जोड़ेंगे तो इसका मतलब हो जाएगा कि I am a rainy day. इसको आप समझने की कोशिश करें अच्छे तरीके से, अपना दिमाग लगाएं इसमें आप, और तभी आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आएंगे। तो इसलिए इसका जो सही होगा वो होगा it being a rainy day I decided to take my umbrella. यानी आई को यहाँ पर एक कॉमन सब्जेक्ट नहीं लिया जा सकता, इसलिए यहाँ पर बीइंग के लिए एक सेपरेट सब्जेक्ट का होना जरूरी है। चूंकि यहाँ पर हम डे की बात कर रहे हैं तो इसलिए यहाँ पर हम ही और शी ना लेते हुए इट का प्रयोग यहाँ पर हम करेंगे, ठीक है। तो इसके बाद हम पढ़ते हैं फ्रेज participle. फ्रेज participle क्या होता है? जैसे एक ये सेंटेंस है, काफ़ी तरह के participle होते हैं। जैसे हमने अभी तीन तरह के participle पढ़े हैं, लेकिन ये चौथे तरह का participle है फ्रेज participle. इसमें एक सिंपल फ्रेज को हम यूज करते हैं, जैसे frankly speaking he has taken more time than necessary. मतलब यदि मैं फ्रैंकली बात करूं, ये जो सेंटेंस है इसमें जो स्पीकिंग है, ठीक है, ये स्पीकिंग ही को मॉडिफाई नहीं करता, इसमें स्पीकिंग जो है ये इंडिपेंडेंट है और इसका जो इसका जो नाउन है, स्पीकिंग का जो सब्जेक्ट है वो इंडेफिनिट है, ठीक है। लेकिन इसका भी सब्जेक्ट है, जैसे ही एक सब्जेक्ट है और इसका जो वर्ब है वो he has taken है, ठीक है, ये सब्जेक्ट हो गया और ये आपका वर्ब हो गया। लेकिन फ्रैंकली स्पीकिंग को थोड़ा सा आपको एनालाइज करना पड़ेगा। फ्रैंकली स्पीकिंग का मतलब है if I speak frankly या if one speak frankly, ठीक है। जैसे यहां पर आप देख सकते हैं, frankly speaking means if one speaks frankly. तो इसमें आप देख सकते हैं कि यहां पर वन सब्जेक्ट है और स्पीक्स वर्ब है, तो इसीलिए फ्रैंकली स्पीकिंग जो है ये सही है, लेकिन ये ही को मॉडिफाई नहीं करता, ठीक है, इसका अपना एक इंडेफिनिट सब्जेक्ट होता है। तो frankly speaking he has taken more time than necessary, ये जो सेंटेंस है ये सही है।
आगे हम कुछ वर्ब देखते हैं। देखिए इन वर्ब्स को रटने की ज़रूरत नहीं है, एक बेसिक आइडिया रखिए, क्योंकि वर्ब जो है ये एग्जामिनेशन हॉल में याद नहीं रहती, लेकिन आपको एक रफ इनकी अंडरस्टैंडिंग रखना है कि इन वर्ब के बाद हम I N G form लगाते हैं। जैसे यहाँ पर आप देखिए, I heard the lion roared, ये सेंटेंस गलत है। ये सेंटेंस क्या होगा, I heard the lion roaring, मतलब मैंने शेर को दहाड़ते हुए सुना। यदि आप रोड बोलेंगे तो रोड तो ईडी फॉर्म है और ईडी फॉर्म तो स्टेट बताता है, तो ये लायन की स्टेट बताएगा जो कि गलत होगा। रोड जो है ये स्टेट नहीं बता सकता क्योंकि ये एक्शन वर्ड है। तो I heard the lion roaring मतलब मैंने शेर को दहाड़ते हुए सुना। अब यहां पर देखिए, I saw him dancing, मैंने उसको डांस करते हुए देखा, और I saw him dance, क्या ये नीचे वाला सेंटेंस सही है? ये नीचे वाला सेंटेंस भी सही है, लेकिन इन दोनों के मीनिंग में डिफरेंस है। I saw him dancing का मतलब होगा कि जिस समय डांस चल रहा था, जिस समय वो डांस के बीच में था, उस समय मैंने इसको देखा। और यदि आप बोलते हैं I saw him dance, तो इसका मतलब है कि फ्रॉम बिगिनिंग टू एंड आपने उसको डांस करते हुए देखा। तो दोनों ही ये सेंटेंस सही हैं, लेकिन ईडी फॉर्म वाला सेंटेंस जो है ये गलत है, क्योंकि ईडी फॉर्म यदि आप लगाएंगे तो आप उसकी स्टेट बताएंगे और स्टेट को आप सुन नहीं सकते। I heard the lion roared मतलब मैंने उसकी स्टेट को, उसकी दशा को सुना। आप किसी व्यक्ति या वस्तु की दशा को सुनते नहीं है, उसको देखते हैं। तो इसको इसलिए इस तरीके से समझने की इसको कोशिश करें। और यहाँ पर I heard the lion roaring, ये सही है, ये सही है, और ये नीचे वाला सेंटेंस भी सही है। ठीक है, तो किसी भी वर्ड को आप रटने की कोशिश ना करें क्योंकि वर्ड याद नहीं रहते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस करें सेंटेंसेस के थ्रू और कॉन्सेप्ट्स को समझें, तभी आप इनको अच्छे तरीके से कर सकते हैं। The teacher caught the student napped. Nap का अर्थ होता है नींद लेना। जैसे दोपहर में हम नींद लेते हैं खाना खाने के बाद, हल्की झपकी लेते हैं, उसको हम बोलते हैं नैपिंग। तो यहाँ पर कॉट के बाद भी वर्ब की I N G form का प्रयोग होगा। The teacher caught the student napping, मतलब टीचर ने स्टूडेंट को नैपिंग करते हुए, नींद लेते हुए, झपकी लेते हुए पकड़ लिया। तो यहाँ पर नैप्ड ना आते हुए नैपिंग वर्ड का प्रयोग होगा। तो ये सेंटेंस नीचे वाला सही है। If you catch someone napping there is a figurative sense involved, मतलब इसका एक फिगरेटिव सेंस भी होता है, लिटरल मीनिंग के अलावा इसका एक फिगरेटिव सेंस भी होता है। और यदि आप किसी व्यक्ति को आ, मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ, it means to take the person unawares और कैच हिम रिमिस। यदि आप किसी व्यक्ति को नैप करते हुए पकड़ लेते हैं तो इसका मतलब ये है कि उस व्यक्ति को आप आश्चर्यचकित फील कराते हैं। ठीक है, ये एक ये एक इडियम है, जैसे टेक the person unawares और कैच the person remiss. ठीक है, टेक the person unawares और कैच समवन रिमिस।
ठीक है, रीमिस का अर्थ होता है नेग्लिजेंट और एमिस का अर्थ होता है इनएप्रोप्रिएट। तो इन दो वर्ड को भी आप ध्यान रखें। और to take the person unawares और कैच हिम रीमिस, इन दोनों ही सेंटेंसेस का मतलब होता है किसी व्यक्ति को अचानक से आश्चर्यचकित उसको फील कराना। जैसे यहां पर आप देखिए, मैनी वर कॉट अनअवेयर्स, मतलब काफी सारे लोगों को आश्चर्यचकित फील कराया गया by the health secretary's announcement. ठीक है, इसमें अनअवेयर्स में हमेशा इसमें एस आता है, many were caught unawares by the health secretary's announcement. इस तरह से ये सेंटेंस सही है। The suspect was taken unawares without the chance to dispose of the evidence. ठीक है, सस्पेंड uh, मतलब सस्पेक्ट जो था जिसके ऊपर आरोप लगा हुआ था उसको अनअवेयर रखा गया। The suspect was taken unawares without the chance to dispose of the evidence, बिना एविडेंस बताए उसको एक सस्पेंस की स्थिति में रखा गया। तो ये दो जो इडियम है, टेक the person unawares और कैच समवन रीमिस, इनको भी आप याद रखें, ये इंपॉर्टेंट है। और आगे हम कुछ और रूल देखते हैं। The following verbs are followed by a noun plus pronoun plus part past participle. In verb में हम वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। गेट के साथ कॉजिटिव क्या है इसको मैं आपको अभी समझाऊंगा। कॉजिटिव का मतलब होता है कि जब हम किसी व्यक्ति से कोई काम करवाते हैं उसको हम बोलते हैं कॉजिटिव। तो get, have, like, make, prefer, wish और वोंट, इनके साथ हम पास्ट participle का प्रयोग करते हैं। लेकिन मैं फिर फिर से आपसे कहूँगा कि किसी भी चीज़ को आप रटे नहीं, आप कॉन्सेप्ट को समझें। देखिए यहाँ पर यदि आप ये सेंटेंस बोल देखते हैं, I like my food boiling, हालांकि ये सेंटेंस ग्रामेटिकली सही है लेकिन इसका सेंस कुछ और निकलेगा। इस, इस सेंटेंस का सेंस निकलेगा कि I like my food boiling, मैं अपने खाने को उबलता हुआ लाइक करता हूं, ऐसा कहना गलत होगा, इसलिए इस सेंटेंस को गलत माना गया है। अगर आप यहां पर देखें, I like my food boiled, मतलब मैं उबला हुआ खाना, मतलब मैं अपने खाने को उबला हुआ पसंद करता हूं, तो ऐसा कहना सही है, तो इसलिए ये सेंटेंस सही है। आपको इन वर्ब्स को रटने की जरूरत नहीं है, एक बेसिक आइडिया आपके पास होना चाहिए। यहां पर हम इसको देखते हैं, इस रूल को, ये रूल क्या है। A present participle should not be used to express an action which is not occurring at the same time as that of the action of the principal verb. Simple language में मैं इस रूल को आपको समझाता हूं कि प्रेजेंट participle का यूज हम तब करते हैं जब दो एक्शन एक साथ हो रहे हैं या एक के बाद हो रहे हैं, एक के बाद एक हो रहे हैं या एक साथ हो रहे हैं, उनको दिखाने के लिए हम प्रेजेंट participle का प्रयोग करते हैं। यदि दो एक्शन एक साथ नहीं हो रहे हैं तो वहां पर प्रेजेंट participle का प्रयोग नहीं होगा। ये रूल बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर लिखा भी हुआ है इंपॉर्टेंट। चलिए अब हम आगे देखते हैं। देखिए, he flew for London at eight A M arriving there twelve hours later. मतलब वह लंदन के लिए आठ बजे उड़ा, आठ बजे उसने फ्लाइट पकड़ी और arriving there twelve hours later, और वहाँ पर बारह घंटे बाद वो पहुँचा। ठीक है, तो ये है अराइविंग जो है ये प्रेजेंट participle है और इसमें फ्लू और अराइविंग ये एक साथ नहीं हो रहे हैं। पहले फ्लू हो रहा है, उसने पहले फ्लाइट पकड़ी आठ बजे और अराइविंग का, का काम जो है वो बारह बजे, बारह घंटे के बाद हो रहा है। तो इसलिए ये सेंटेंस आपका गलत है। यहाँ पर आप प्रेजेंट participle का प्रयोग नहीं कर सकते क्योंकि दोनों सेंट दोनों जो एक्शन है वो एक साथ नहीं हो रहे हैं। और यहाँ पर मैंने एक्सप्लेन भी किया है, flew and arriving are action not happening at the same time, so the sentence is incorrect. ठीक है, सो the sentence is है एक्चुअली ये is incorrect. और अब हम इस सेंटेंस को देखते हैं, Kumble bowled extremely well conceding only eight runs in his last four overs. Kumble ने बहुत अच्छी बॉलिंग की और उसने केवल आठ रन दिए अपने आखिरी चार ओवर में। उसने बॉल की और बॉलों पे रन दिए, मतलब ये दोनों काम एक साथ हुए, तो इसलिए ये सेंटेंस जो है ये सही है। और ऊपर वाला जो सेंटेंस है वो सही कैसे होगा? ऊपर वाला सेंटेंस का जो सही फॉर्म है वो ये है, he flew for London at eight A M and arrived there, arriving नहीं बोलेंगे हम, and arrived there twelve hours later. ठीक है, I hope ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुए। बीइंग को हम किस तरीके से यूज करते हैं, देखिए बीइंग जो है इसको हम एडजेक्टिव के साथ या नाउन के साथ तो हम यूज कर सकते हैं बीइंग को, लेकिन इसको पास्ट participle के साथ हमें यूज नहीं आ, करना है, क्योंकि बीइंग क्या है, प्रेजेंट participle है और इसके साथ हम यदि ईडी फॉर्म लगा देंगे तो वो पास्ट participle हो जाएगा। तो प्रेजेंट participle और पास्ट participle साथ में यूज नहीं होते हैं। बीइंग के बाद आप एडजेक्टिव जैसे फ्रेंच आप लगा सकते हैं या नाउन लगा सकते हैं। जैसे बीइंग फ्रेंच मतलब फ्रेंच होने के नाते, फ्रांस का नागरिक होने के नाते, he is passionate about wine and cheese, वो वाइन और चीज़ के बारे में पैशनेट है। तो ये सेंटेंस सही है। यहाँ पर बीइंग फ्रेंच का मतलब है because he is French. ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, being a friend of Tony Blair, Tony Blair का फ्रेंड होने के नाते I am often invited to number ten. ठीक है, चूंकि मैं टोनी ब्लेयर का फ्रेंड हूं इसलिए मुझे इनवाइट किया जाता है नंबर टेन पर। नंबर टेन एक जगह का नाम है। तो बीइंग के साथ आप एडजेक्टिव या नाउन आप लगा सकते हैं, लेकिन इसके साथ आप पास्ट participle नहीं लगा सकते हैं। जैसे देखिए बीइंग क्वाइट स्लिम, स्लिम एक एडजेक्टिव है तो यहाँ पर ये बीइंग क्वाइट स्लिम सही है, मतलब चूंकि मैं स्लिम हूँ इसलिए I was able to squeeze through the hole in the railing. तो instead of since since I am quite slim I was able to squeeze through the hole in the railing.
चूंकि मैं स्लिम हूँ या चूंकि मैं स्लिम हूँ इसलिए मैं होल में से स्क्वीज थ्रू कर पाया, उसमें से घुस पाया, ये इस सेंटेंस का मतलब है। ठीक है, तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस हैं। बीइंग रादर ओवरवेट, ओवरवेट क्या है, एक एडजेक्टिव है, तो इसलिए इसमें आप बीइंग लगा सकते हैं। रादर का मतलब है कि जब हम किसी चीज़ के लिए आश्चर्य व्यक्त करते हैं, इसको रेदर नहीं पढ़ते, इसको रादर पढ़ते हैं। बीइंग रादर ओवरवेट, चूंकि मैं थोड़ा सा ओवरवेट था या हूं, प्रेजेंट पास्ट में दोनों में ही लगा सकते हैं। Jeffrey was unable to squeeze through, मतलब जेफरी जो था वो स्क्वीज थ्रू नहीं कर पाया, उस छेद में से निकल नहीं पाया। ठीक है, तो इस तरह से आप इसको बोल सकते हैं। बीइंग रादर ओवरवेट का मतलब है because he is rather overweight. ये भी काफ़ी अच्छे सेंटेंसेस हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। बीइंग के बाद आप नाउन लगा सकते हैं, एडजेक्टिव लगा सकते हैं, लेकिन बीइंग के बाद पास्ट participle का प्रयोग नहीं करना चाहिए। देखिए इन सेंटेंसेस को देखते हैं, ये सेंटेंसेस थोड़े से अलग हैं। माइंड के बाद हम आईएनजी फॉर्म लगाते हैं, ठीक है, इन सभी सेंटेंसेस में आईएनजी फॉर्म आएगा। Would you mind being quiet for a moment, क्या आप थोड़ी देर शांत रहने की कृपा करेंगे। माइंड के बाद हम आईएनजी फॉर्म लगाते हैं तो इसलिए बीइंग क्वाइट कहना सही है। लुक फॉरवर्ड टू के बाद हम आईएनजी फॉर्म लगाते हैं तो इसलिए बीइंग इंटरव्यूड, ये एक्चुअली पैसिव वॉइस है। I look forward to being interviewed on the current affair programme, मतलब मैं करंट अफेयर प्रोग्राम पर इंटरव्यू किए जाने के बारे में बहुत बहुत खुश हूँ, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। लुक फॉरवर्ड टू का मतलब होता है एक्साइटेड होना। और being plus V three, being plus V three का प्रयोग करते हैं हम पैसिव वॉइस में। तो पैसिव वॉइस का मतलब क्या है? पैसिव वॉइस का मतलब है कि एक्शन जो है वो मेरे ऊपर किया जाएगा। I look forward to being interviewed, मतलब मेरा इंटरव्यू लिया जाएगा किसी व्यक्ति के द्वारा। ठीक है, तो being plus interviewed, being plus V three का मतलब है कि ये पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन है और इसमें जो एक्शन होगा वो सब्जेक्ट के ऊपर होगा, सब्जेक्ट एक्शन नहीं करेगा, सब्जेक्ट के ऊपर एक्शन होगा, मतलब सब्जेक्ट जो है वो एक्शन का रिसीवर होगा, डूअर नहीं होगा। ये पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन है, इसको आप समझ सकते हैं। She was afraid of being accused of a crime which she did not commit, मतलब वह इस बात से डरती थी। देखिए यहां पर भी बीइंग प्लस थर्ड फॉर्म है, तो इसका भी मतलब है कि बीइंग एक्यूज्ड का मतलब है कि उसके ऊपर आरोप लगाया जाएगा। She was afraid of being accused of a crime which she did not commit, मतलब इस बात से डरती थी कि उसके ऊपर आरोप लगाया जाएगा जो उसने नहीं किया।
Actually ये पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन है, तो इनसे आपको बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है, ये बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाएंगे। I am tired of what? I am tired of being taken for granted. मैं इस बात से थक गया हूँ, परेशान हो गया हूँ कि मुझे सीरियसली नहीं लिया जाता। बीइंग टेकन का मतलब है कि मेरे ऊपर एक्शन होता है, ठीक है, मैं एक्शन का रिसीवर हूँ। I am tired of being taken for granted and expected to do all the house work. तो ये इस सेंटेंस का मतलब है। परफेक्ट इन्फिनेटिव, अभी तक हम participle पढ़ रहे पढ़ पढ़ रहे थे और लास्ट पार्ट में, मतलब इसका जो फर्स्ट पार्ट था उसमें हमने इन्फिनेटिव के दो पार्ट पढ़े थे, एक सिंपल इन्फिनेटिव और एक जेरेंडियल इन्फिनेटिव। एक इन्फिनेटिव और होता है जिसको हम बोलते हैं परफेक्ट इन्फिनेटिव। तो इसको हम इस पार्ट में पढ़ेंगे और इससे डरने की आपको ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। और इसमें हम हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। टू have यानी टू आएगा, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, फिर थर्ड फॉर्म आएगी, मतलब हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। To have plus V three. Perfect infinitive, simple जो इन्फिनेटिव होता है वो क्या होता है, टू प्लस we one, और परफेक्ट इन्फिनेटिव क्या होगा, to have plus V three, ये यहां पर लिखा हुआ है। और इसको हम ऐसे एक्शन को बताने के लिए यूज करते हैं जो जिनको देख के ऐसा लगता है कि वो हो भी सकते हैं पास्ट में और नहीं भी हो सकते, हो सकता है हुए हों, हो सकता है नहीं हुए हों, उनको दिखाने के लिए हम परफेक्ट इन्फिनेटिव का प्रयोग करते हैं। और परफेक्ट इन्फिनेटिव का यूज इन वर्ब के साथ नॉर्मली होता है। जैसे यहां पर आप ये सेंटेंस देखिए, he pretended to have lost her number and so had been unable to contact her. ठीक है, उसने ऐसा प्रिटेंड किया था कि उसने उसका नंबर खो दिया था, इसलिए वो उससे कांटेक्ट नहीं कर पाया। और ये बात सही भी हो सकती है, गलत भी हो सकती है। He pretended to have lost her number, उसने ऐसा बहाना बनाया कि उसने उसका नंबर खो दिया था। He pretended that he had lost her number. ठीक है, तो इसलिए चूंकि इसमें काम हो भी सक पास्ट में काम हुआ, लेकिन ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। ठीक है, तो इसलिए इसके लिए हमने to plus have plus V three यानी परफेक्ट इन्फिनेटिव का प्रयोग किया है। The perfect infinitive often refers to things that might have happened. Perfect infinitive का प्रयोग हम ऐसे एक्शंस को बताने के लिए करते हैं जो माइट have happened, जो जो हो सकता है हुए हों, लेकिन उनके बारे में हम श्योर नहीं है। माइट have happened मतलब जो हो सकता है हुए हों। जैसे आप यहां पर ये सेंटेंस देखिए, she claims to have met a number of famous people, मतलब वह क्लेम करती है कि वह बहुत सारे फेमस लोगों से मिली है। She claims to have met a number of famous people but I don't believe her, मतलब मुझे नहीं पता कि ऐसा सही है या गलत है। She claims she has met, ये इसका मतलब है। तो मुझे उम्मीद है ये ये आपको समझ में आ रहा होगा ये एक्सप्लेनेशन। यहाँ पर आप ये आ, सारे सेंटेंस आप देख सकते हैं।
The perfect infinitive can refer to something that will be completed at a point in the future. उसके लिए भी परफेक्ट इन्फिनेटिव का प्रयोग आप कर सकते हैं, जो कंप्लीट होगा फ्यूचर में किसी टाइम पर। We hope to have finished the building work by the end of March. ठीक है, तो ये सेंटेंस भी सही है। We hope to have finished the building work by the end of March. The perfect infinitive can refer to something that will be completed at a point in the future. तो फ्यूचर के लिए भी इसको आप यूज कर सकते हैं। ये जो सेंटेंस है ये बिल्कुल सही है। We can use the perfect infinitive in a clause with a verb that has no subject. ठीक है, तो इसमें भी ये इसको हम नॉन फाइनाइट क्लॉज बोलते हैं। चूंकि इसमें नॉन finite verb का हमने यूज़ किया है तो इसलिए इस क्लॉज को हम नॉन फाइनाइट क्लॉज बोल सकते हैं। जैसे ये जो सेंटेंस है, to have got the job in the face of such stiff competition was a great achievement. ठीक है, the person did get the job. तो ये जो क्लॉज है यहाँ पर to have got the job in the face of such stiff competition, यहाँ पर ये वॉज से पहले जो लगा है, ठीक है, वॉज से पहले ये नाउन के स्थान पर एक पूरा क्लॉज लिखा हुआ है और इस क्लॉज में हमने परफेक्ट इन्फिनेटिव का प्रयोग चूंकि किया है इसलिए इसको हम बोलेंगे नॉन फाइनाइट क्लॉज। ठीक है, तो इसको आप अच्छे तरीके से समझिए, ये SSC के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। To have got, to have won, ये इस तरीके से जब हम यूज करते हैं तो इसको हम बोलते हैं नॉन फाइनाइट क्लॉज। क्लॉज मतलब सेंटेंस का एक पार्ट है और वैसे तो ये नाउन के स्थान पर यूज हुआ है। नॉन फाइनाइट क्लॉज में भी ये नाउन क्लॉज है क्योंकि ये नाउन के स्थान पर यूज किया है, क्योंकि वॉज से पहले जो भी आएगा वो नाउन होगा। लेकिन ये यहाँ पर हमने to plus have plus V three का प्रयोग किया है इसलिए इसको हम बोलेंगे नॉन फाइनाइट क्लॉज। ठीक है, चलिए अब हम आगे देखते हैं। अब देखिए एक ये सेंटेंस है, I intended to have punished him yesterday. ठीक है, तो ये सेंटेंस गलत क्यों है? I intended to have punished him yesterday, क्योंकि मैंने इंटेंड तो किया लेकिन इस सेंटेंस में ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं है कि ये ये वास्तव में घटित हुआ या नहीं हुआ, इसलिए ये सेंटेंस गलत है। The perfect infinitive is used to indicate an arrangement that was made but not carried out. ठीक है, परफेक्ट इन्फिनेटिव का प्रयोग हम एक ऐसे अरेंजमेंट को व्यक्त करने के लिए भी करते हैं कि जिसको जिसको प्लान आउट तो किया गया, जिसको इंटेंड तो किया गया लेकिन कैरिड आउट नहीं किया गया, उसको वास्तव में किया नहीं गया, क्योंकि सेंटेंस के थ्रू हमें कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही है कि ऐसा किया गया या नहीं किया गया। तो इसलिए इसको हम बोलेंगे I intended to punish him yesterday, मतलब ये सेंटेंस गलत है और ये सेंटेंस सही है।
ठीक है, और यहाँ पर हम एक सेंटेंस और देखते हैं। I intended to have punished him yesterday but his father intervened and saved him. ये सेंटेंस सही है क्योंकि यहाँ पर इंटेंड तो किया गया किसी चीज़ को, लेकिन वो कैरी आउट नहीं हो पाया, तो इसलिए ये सेंटेंस सही है। ठीक है, थोड़ा सा ये कॉम्प्लेक्स है, लेकिन इस वीडियो को आप दो या तीन बार देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। Perfect infinitive is used to indicate an arrangement that was made but not carried out. ठीक है, यहाँ पर इंटेंशन तो किया गया लेकिन उसको उसको किया नहीं जा सका क्योंकि उसके फादर जो थे वो बीच में आ गए, तो इसलिए परफेक्ट इन्फिनेटिव का प्रयोग यहाँ पर किया है जो कि सही है। लेकिन यहाँ पर हमें परफेक्ट इन्फिनेटिव का प्रयोग नहीं करना है, सिंपल इन्फिनेटिव का प्रयोग करना है। ठीक है, चलिए हम आगे कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस देखते हैं। देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस है। Walking along the road a car knocked him down. बहुत अच्छा सेंटेंस है ये। देखिए कार यहाँ पर एक सब्जेक्ट है, ठीक है, और नॉक्ड एक वर्ब है, तो इसका तो सब्जेक्ट यहाँ पर है, लेकिन वॉकिंग का सब्जेक्ट कहाँ है इसमें? वॉकिंग जो वर्ब है उसका सब्जेक्ट कहाँ है? और वॉकिंग को आप कार के साथ कंबाइन नहीं कर सकते क्योंकि कार नॉक तो कर सकती है लेकिन कार वॉकिंग नहीं कर सकती, कार चल नहीं सकती। ठीक है, तो वॉकिंग अलोंग the road ये ये जो पार्ट है फर्स्ट पार्ट, ये गलत है। इसकी जगह आप बोल सकते हैं while I was walking along the road, जब मैं रोड के किनारे किनारे जा रहा था एक कार ने मुझे नॉक डाउन कर दिया, मार के गिरा दिया। तो इसलिए ये जो पार्ट है ये बहुत ही आ, गलत है और इसको आपको इस तरीके से आपको सही करना है, while I was walking along the road. ठीक है, मुझे उम्मीद है ये समझ में आया आपको। Having done my homework my mother allowed me to go out and play. ये भी बहुत अच्छा सेंटेंस है। देखिए my mother तो सब्जेक्ट है यहाँ पर, अलाउड इसका वर्ब है, लेकिन हैविंग डन एक वर्ब है, हैविंग डन एक वर्ब है, इसका सब्जेक्ट कहाँ है? हैविंग डन मतलब मैंने अपना होमवर्क करने के बाद, लेकिन होमवर्क किसने किया? My mother ने नहीं किया होमवर्क, होमवर्क बच्चे ने किया, इसलिए हैविंग डन को आप my mother के साथ नहीं जोड़ सकते। तो यहाँ पर आप बोल सकते हैं after I had done my homework my mother allowed me, इस तरीके से आप इसको बोल सकते हैं। और इसमें इसमें आपका ए आंसर हो जाएगा, इसमें आपका ए आंसर हो जाएगा। Being a rainy day, being being को देखिए आई को हैड टू के साथ जोड़ सकते हैं, लेकिन बीइंग को आप आई के साथ नहीं जोड़ सकते क्योंकि बीइंग को आई के साथ जोड़ेंगे तो इसका मतलब हो जाएगा I am a rainy day. तो इसलिए यहाँ पर आपको बोलना पड़ेगा it being a rainy day, तो इसमें भी ए आपका आंसर हो जाएगा। Arriving late I saw the other kids and they seem to be excited. देखिए आई के साथ आप सौ को जोड़ सकते हैं क्योंकि मैंने देखा और मैं वहां पर लेट पहुंचा, मतलब आई के साथ ये दोनों ही वर्ब जुड़ सकती हैं, सौ और अराइविंग।
ठीक है, तो इसलिए ये सेंटेंस आपका जो है ये सही है, ये इसमें आपका आंसर होगा डी यानी नो एरर। अब देखिए, being driven by poverty he committed suicide. चूंकि वो पॉवर्टी से परेशान था इसलिए उसने सुसाइड कर लिया। तो यहाँ पर ये है पास्ट participle और ये है प्रेजेंट participle, ये दोनों साथ में नहीं आएंगे। यहाँ से बीइंग आपको काटना पड़ेगा और इसका आंसर होगा आपका ए आंसर होगा इसका। ठीक है, तो ये पांच सेंटेंस हमने यहाँ देखे, पांच सेंटेंस हम और देखते हैं। Deceived by his best friend he was left in the lurch. चूंकि उसको अपने बेस्ट फ्रेंड के द्वारा धोखा दिया जा चुका था इसलिए वह परेशानी में पड़ गया। He was left in the lurch मतलब वो अकेला पड़ गया। तो यहाँ पर डिसीव्ड पास्ट participle है और इसके बाद इसके पहले हम बीइंग का प्रयोग नहीं करेंगे, यानी ये सेंटेंस जो है ये सही है। Having did with it, having के साथ हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं, डिड नहीं आएगा, यहां पर आएगा डन, इसलिए इसमें होगा आपका A answer. Having rested they started their journey again. आराम करने के बाद उन्होंने अपनी जर्नी फिर से स्टार्ट कर दी। तो हैविंग के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है, ये सेंटेंस सही है। Loudly knocking at the gate he demanded permission. चूंकि इसमें दोनों काम साथ में हो रहे हैं, उसने गेट पर नॉक करते हुए परमिशन को मांगा, तो इसलिए चूंकि दोनों काम एक साथ हो रहे हैं इसलिए प्रेजेंट participle का प्रयोग करना यहां पर सही है। Louding loudly knocking at the gate, gate पर नॉक करते हुए उसने परमिशन मांगी। और नॉकिंग क्या है? नॉकिंग एक participle है, नॉकिंग लॉकिंग एक एडजेक्टिव है, और एडजेक्टिव को हम मॉडिफाई किससे करते हैं? एडवर्ब से, तो एडवर्ब का प्रयोग यहां पर सही है। Blinded by a dust storm they fell into disorder. चूंकि डस्ट स्टॉर्म से वो लोग ब्लाइंड हो गए थे इसलिए डिसऑर्डर में वो लोग फंस गए। तो ब्लाइंडेड पास्ट participle है और इसके पहले बीइंग का प्रयोग नहीं हुआ है, तो इसलिए ये सेंटेंस आपका सही है। तो इस तरीके से मैंने इस वीडियो क्लास में आपको participle के कॉन्सेप्ट, सारे कॉन्सेप्ट मैंने इसमें अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किए हैं। और participle as far as participle is concern, इससे बाहर कुछ भी नहीं पूछा जा सकता बैंकिंग और SSC एग्जाम में। तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो क्लास को आप दो या तीन बार देखें। इसका पी डी एफ भी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा, उसकी भी आप स्टडी करें और कॉन्सेप्ट्स को दिमाग लगाकर समझने की आप कोशिश करें, तभी आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे तरीके से समझ में आएगा। इंग्लिश लैंग्वेज को एक साइंस सब्जेक्ट की तरह पढ़ने की कोशिश करें, उसको रटे नहीं, किसी भी रूल को, किसी भी वर्ड को रटने की आपको जरूरत नहीं है। कॉन्सेप्ट्स को आप समझें, ज़्यादा से ज़्यादा आप कॉन्सेप्ट को समझें, तभी आपको सफलता मिलेगी और तभी इस तरह के क्वेश्चंस को आप सक्सेसफुली कर पाएंगे। ठीक है, इसका नेक्स्ट पार्ट जेरेंड का होगा, वो पार्ट मैं जल्दी से जल्दी अपलोड करूंगा इस इस ई कोर्स में, तो उसको भी आप देखें और आपका नॉन फाइनाइट जो है वो पूरे तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। आप यदि कोई फीडबैक देना चाहते हैं तो इस ईमेल आईडी पर आप मुझे दे सकते हैं और यहाँ पर मेरे कॉल एंड व्हाट्सएप नंबर भी अवेलेबल हैं, इनके थ्रू भी आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.